नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी टाइम चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की झोली में एक और उपलब्धि आई है, क्योंकि अभी कुछ ही दिन पहले आपने देखा था कि भारत ने एक डिस्ट्रॉयर को लॉन्च किया था, आईएनएस इम्फाल स्टेल्थ डिस्ट्रॉयर था। तो उसी कड़ी में, रक्षा की कड़ी में आज भारत ने एक और उपलब्धि हासिल करी है। उन्होंने एक स्कॉर्पिन क्लास आईएनएस वेला को लॉन्च किया है। अब मैं आपको थोड़ी देर में बताऊँगा कि ये स्कॉर्पिन क्लास एक्चुअली है क्या, थोड़े मैं इसके फीचर्स आपको बता देता हूँ। तो पहला पॉइंट है हमारा फीचर्स। तो एक प्रकार से ये जो आईएनएस वेला थी, जो कि अगस्त 31 अगस्त 1973 में, ठीक है, तो 1973 में आईएनएस वेला लॉन्च हुई थी इंडिया में, ठीक है, कम्युनिक कन्वेंशनल सबमरीन थी और सैंतीस साल का, सैंतीस साल के लंबे पीरियड तक आ, काम करने के बाद में वो डीकमीशन की गई थी 2010 में। तो आईएनएस वेला पहले आ चुकी है, लेकिन अब ये जो आईएनएस वेला है ये एक प्रकार से उसका डेवलप्ड रूप आप देखेंगे, ये स्कॉर्पिन क्लास है, इसमें मॉडर्न मशीनरी लगी हुई है और टेक्नोलॉजी फिटेड है और ये मुंबई में अभी हाल ही में इसका जलावतरण किया गया है, मतलब अभी इसको सी ट्रायल्स के लिए भेजा जाएगा और जहाँ पर इसका गहन परीक्षण किया जाएगा, ठीक है। तो एक प्रकार से कह सकते हो कि आईएनएस वेला 1973 का एडवांस्ड वर्जन है ये आईएनएस वेला स्कॉर्पिन क्लास है, ठीक है। तो अब देखिए स्कॉर्पिन जो क्लास है एक प्रकार से ये डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन्स होते हैं, ठीक है, मतलब डीजल से यहाँ पर प्रोपल्शन होता है और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है और उसको बैटरीज में स्टोर किया जा सकता है और उसको पूरी सबमरीन को चलाने में उसके रखरखाव के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो स्कॉर्पिन क्लास, स्कॉर्पिन एक्चुअली एक प्रकार से वो इसका मीनिंग है समुद्र में रहने वाला एक जीव होता है, उससे कनेक्टेड होता है। तो इसके जो मैन्युफैक्चरर्स है, देखिए मैन्युफैक्चरर्स कौन कौन है, इसमें सबसे पहले जो फ्रांस है उसका नेवल ग्रुप, अभी उसका पहले का जो नाम है वो है डीसीएनएस, फ्रांस की है, ठीक है। और इसमें स्पेन की एक कंपनी है नवांशिया, ठीक है। और उसके बाद इंडिया का जो एमडीएल है मझगांव डॉक यार्ड लिमिटेड, ठीक है। तो इन तीनों ने मिलकर इस स्कॉर्पिन क्लास सबमरीन का यहाँ पर ये लोग निर्माण कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो स्कॉर्पिन क्लास जो सबमरीन है ये आईएनएस वेला जो है उसमें से चौथी नंबर की स्कॉर्पियन क्लास निकली है। एक्चुअली इनके छह स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स बनाए जाने हैं, जिसमें से तीन तो बनाई जा चुकी हैं, ये चौथी नंबर की है और इसके बाद में दो और आनी है। तो दिसंबर 2018 में आईएनएस कलवरी पहले आई थी, उसके बाद आईएनएस खंडेरी, आईएनएस करांज, ठीक है। Fourth one is your this one INS Vela, ठीक है। फिफ्थ वन जो आएगी वो है आईएनएस वेग, ठीक है, और उसके बाद आईएनएस वक्शीर, ठीक है। तो ये जो हैं आपके छह स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स हैं, ठीक है। तो this is one of the fourth fourth submarine. तो ये जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है स्कॉर्पियन क्लास की, ये एक्चुअली इंडिया का एक P seventy five I project था, ठीक है। ये उसके अंतर्गत मैन्युफैक्चर किए जा रहे हैं और इनका जो पहला कॉन्ट्रैक्ट तो जहां वो 2005 में दिया गया था, ठीक है। तो डीसीएनएस ऑफ फ्रांस या फिर अब जो उसका नाम है नेवल ग्रुप, उसको ये प्रोजेक्ट मिला है। और मैन्युफैक्चरर इंडिया का जो है वो है MDL Mazagon dockyard limited. अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि जो प्रोजेक्ट है पी सेवेंटी फाइव आई, ठीक है, इस प्रोजेक्ट के बारे में आपको थोड़ा डिटेल में आपको देता हूं। जैसा आपको मैंने बताया कि ये जो पी सेवेंटी फाइव जो आई प्रोजेक्ट है, इसमें छह कन्वेंशनल सबमरीन्स बनाए जा रहे हैं, ठीक है। और इनकी जो खास क्वालिटी ये होगी कि इनमें बेटर सेंसर्स लगे होंगे, वेपन्स लगे होंगे और ये बेटर वेपन्स होंगे, ठीक है। और एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम इसमें लगाया जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली ये जो प्लान है, प्रोजेक्ट जो है, ये एक प्रकार से 30 साल का प्रोजेक्ट है, ठीक है। 30 साल का प्लान है, प्रोजेक्ट है, तो जो कि 2030 में खत्म होना है। तो 2030 तक का ये प्रोजेक्ट है। तो इंडिया इसमें जो है कम से कम 24 सबमरीन बनाएगा और जिसमें से वो 18 कन्वेंशनल सबमरीन बनाएगा और 6 जो है न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन बनाएगा, ठीक है। अब कन्वेंशनल सबमरीन जो होते हैं बेसिकली डीजल इलेक्ट्रिक जो व्हीकल होता है वो सबमरीन होते हैं और nuclear powered, you can understand nuclear power के द्वारा यहाँ पे इनका रनिंग होता है, ठीक है। और इस प्रोजेक्ट में चार जो ग्रुप थे उनको मौका मिला था। एक तो था फ्रांस का जो नेवल ग्रुप है या डीसीएनएस था, रशिया का Rosoboronexport, Republican design bureau, ठीक है, और जर्मनी का थाइसन ग्रुप था, मेन मरीन सिस्टम्स, और स्वीडन का साब। तो इस प्रोजेक्ट को फ्रांस का जो नेवल ग्रुप है डीसीएनएस उसने जीता था और वो इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत काम कर रहा है, ठीक है। और उसी जो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन में आपने देखा था कि जो आईएनएस वेला है वो कमीशन्ड हुआ है।
देखिए दोस्तों, अब ये जो टॉपिक है वो ये है कि वाई इट इज़ नीडेड या फिर थ्रेट है या फिर कोई कंपटीशन है कि इन सबमरीन्स में इंडिया जो है एक प्रकार से बहुत पैसा लगा रहा है। कि केवल सबमरीन्स ही नहीं, एयरक्राफ्ट कैरियर हो गया, टैंक्स हो गए, हवाई जहाज़ हो गए, रफेल्स हो गए, इसमें इंडिया क्यों इतना पैसा लगा रहा है? तो देखिए, इसका जो सबसे मेन प्रॉब्लम ये है कि हमारे को अगर किसी टाइम पे अगर दोहरी युद्ध करनी पड़ गई, इस प्रकार यू कैन अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान का क्षेत्र है और यहाँ से चाइना है और यहाँ से वास्ट जो हमारा समुद्र है, ठीक है, तो लैंड पे तो आप कवरिंग कर सकते हैं, लेकिन अंडरग्राउंड जो है एक प्रकार से जो समुद्र का जो क्षेत्र है काफी विशाल हमारे पास कोस्ट लाइन है और उस समुद्र के अंडरग्राउंड में अगर अटैक्स होते हैं तो उस समय हमको दोनों साइड को कवर करने के लिए सबमरीन्स की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। तो अगर मैं आपको कुछ क्वांटिटीज बताऊँ चाइना और पाकिस्तान के बारे में, तो इस समय चाइना में, इस समय चाइना में 68 सबमरीन्स हैं और जिसमें से 6 जो है वो न्यूक्लियर पावर्ड है, ठीक है। और इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो इंडिया के पास इस समय केवल 14 कन्वेंशनल सबमरीन्स हैं और दो न्यूक्लियर सबमरीन्स हैं। दो जो हैं वो तो, तो पहला था आईएनएस चक्रा, ठीक है, और नेक्स्ट था आईएनएस अरिहंत, ठीक है। तो ये दो तो हैं और भी लाइन में हैं। वैसे अभी इंडिया जो है स्कॉर्पीन सबमरीन्स की बात कर रहा है और उनकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, चार तो डेवलप हो चुके हैं, ठीक है। और अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो पाकिस्तान के इस वक्त कम से कम 10 जो हैं एक्टिव सबमरीन्स हैं, ठीक है। तो एक प्रकार से देखा जाए तो दोनों तरफ से जो है सबमरीन अटैक्स हैं possible in the near future, और उस अटैक्स को, थ्रेट परसेप्शन को देखकर अगर हम बात करें तो इस समय आपके न्यूक्लियर सबमरीन्स या कन्वेंशनल सबमरीन्स की इंडिया को बहुत जरूरत है। तो आने वाले in the near future you you आप कुछ भी समझ लीजिए, चाहे युद्ध हो चाहे कंपटीशन हो, तो at present we require safety first, और सेफ्टी के लिए वी रिक्वायर दीज सबमरीन्स. तो मैन्युफैक्चरर जो है इस वक्त इंडिया में एमडीएल है, मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड है, जिस समय उसके पास आठ वॉरशिप्स बन रही हैं और पाँच जो हैं उसके सबमरीन्स मैन्युफैक्चरर हो रहे हैं। और भी हाल ही में जो एमडीएल है उसने 4500 करोड़ का टर्नओवर क्रॉस किया है। तो एक प्रकार से मेक इन इंडिया के लिए बहुत अच्छी शुरुआत है यहाँ पर, ठीक है। और अंत में आपको बता देता हूँ कि ये जो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स जो हैं ये इंडिया के अलावा तीन कंट्रीज में और यूज की जाती हैं, जिसमें से चिली है, मलेशिया है, आपका ब्राजील है, ठीक है। तो I hope in the near future कि इंडिया और भी ऐसे जो अटैकिंग सबमरीन्स हैं और प्लेन्स हैं और भी मतलब अपना डिफेंस सिस्टम मजबूत करेगा और देश की साख को मजबूत करेगा। तो friends, I hope you like this video and do subscribe my channel if you have not subscribed. Keep updating yourself and thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।